हम पढ़ रहे हैं pair of words, अब आ रही है pair number 16 की, इसका पहला लफ़ है auger, और इसका मतलब है a sign of a likely outcome often used in relation to interpreting the future. यानि जब किसी बात से या किसी चीज़ को देकर मस्तक्बिल में होने वाले किसी वाकिय के मतलब पहले सी अंदाजा लगा लिया जाता है, जैसे के patient going वगईर तो इससे मुराद होता है, ये लफ़ ओगर, जुमले में इसका इसका इस्तमाल देखते है, a black cat crossing your path is considered a bad ogre, यानि जब काली बिली आपका रास्ता काटे तो ये एक बुरा शगुन समझा जाता है, यानि इससे मुराद है कि शायद इससे ये पता चलता है कि आपके साथ मस्तक्बिल में कुछ बुरा होने वाला है, आप देखते हैं अगला लफस, इससे भी पहले ही लफस की तरह पढ़ा ज और मेकिंग होल्स, यानि सुराख करने के लिए लकडी वगारा में जो औजार इस्तमाल होता है, जिसे अर्दू में बर्मा कहा जाता है, तो जुमले में इसके इस्तमाल देखते हैं, आई रिक्वाइर अगर तो ड्रिल अ होल इन वुडन डोर तो फिक्स ते हैंडल, यानि ताके मैं दर्वाजे के हैंडल को उसमें लगा सकूँ, अब देखते हैं अगला पेर, इसका पहला लफज है अवार्ड, जिसका मतलब है तू बिस्टो या फिर पबलिक रिगनिशन अफ आउनर, तू बिस्टो से मुराद है किसी को नवाजना, यानि कोई इनाम वगरा दे इनाम दिया जाता है, जि मूले में इसके इस्तमाल देखते हैं, तू अध़ी में से मुराद है, आग पुचाने वाले अमले में काम करने वाला शख्र, तू इस जि मूले में ये कह जा रहा है, कि फारमैन को बहुत से लोगों की जिन्दगीयां बचाने, किस स्लसले में उस तमगे से नवाजा गया अब देखते हैं अगला लफ्स यह है reward जिसका मतलब है to compensate यानि जब आप किसी से कोई काम लेते हैं और फिर उसके सिले में उसे कोई रकम वगईरा देते हैं जुमले में इसके इस्तमाल देखते हैं there is a rupees two lakh fifty thousand reward for the capture of the notorious thief notorious जो लोगों को बहुत सता रहा हो लेकिन वो पक्राई ना दे रहा हो और इस बुरी शोहरत की वज़ज़ से वो खासा मशूर हो तो इस जुमले में कहा जा रहा है कि उस बदनामे जमाना चोर को पकरने के लिए दो लाग पचास हजार का reward यानि इनाम रखा गया है अब एक और जमली की मदद से समझते हैं यानि उसकी अच्छी किस्मत उसकी मुशक्कत या महनत का reward है यानि सिला है या फिर नतीजा है या फिर इनाम भी कह सकते है तो इस तरह से भी love's reward का जमले में इस्तमाल किया जा सकता है अब देखते हैं अगला पेर इसका पहला लफ है bad जिसका मतलब है not good or correct in any way यानि जो अच्छा ना हो या किसी तोर पर भी वो दुरुस्त ना हो जमले में इस्तमाल देखते हैं the heavy rains left the road in a bad state यानि तेज बारिशों की वज़ा से road की हालत जो है वो खराब हो गई थी या बुरी हो गई थी अगला लफ है badly और इसका मतलब है the degree to which something is not done well यानि किसी भी काम को जब ठीक तरह से नहीं किया जाता तो वो फिर badly के जमरे में आता है यानि इसके मतलब कहा जाता है कि उसे badly किया गया है यानि बुरी तरहां से किया गया है या बदिली के साथ किया गया है जमले में इस्तमाल देखते हैं the cricket team performed very badly until the management selected the players on merit यानि cricket team बुरी कारकरदिगी का मुझाहरा करती रही जब तक कि इंतिजामिया ने खिलाडियों की काबलियों की मताबिक उनका चुनाव नहीं किया तो यानि यहां यह बताए जा रहा है कि बुरी कारकरदिगी की असल वज़ा जो है टीम में या cricket की टीम में वो इंतिजामियों की तरफ से गलत चुनाव की वज़ा है अगला पेर इसका पहला लवज है beside यानि at the side of यानि किसी चीज़ के साथ या बराबर में जुमले में इस्तमाल देखते हैं मेरे वालदेन मेरी जिन्दगी के मुश्किल अदवार में हमेशा मेरे साथ रहे या फिर उन्होंने हमेशा मेरा साथ दिया अब देखते हैं अगला लफ ये है besides यानि इसके आखर में letter s का भी इजाफा किया गया है और इससे मुराद है in addition to यानि उसके इलावा जुमले में इस्तमाल देखते हैं I have two more sisters besides the one you have met यानि मेरी जिस बहन से आपकी मुलाकात हुई है उसके इलावा मेरी दो और बहने भी है अब देखते हैं अगला पेर इसके पहला लफ़ है बी आर एकेई ब्रेक इससे मुराद है mechanical device for stopping यानि एक ऐसा mechanic की आला या machinery जिसकी मदद से चीजों को रोका जाता है जैसे के गारी के अंदर ब्रेक लगी होती है और इस तरहां से ये एक noun के तौर पर इस्तमाल किया जा सकता है लेकिन इसे verb के तौर पर भी इस्तमाल किया जा सकता है यानि जब ब्रेक लगाकर किसी चीज को रोका जाता है तो इस अमल के मुटालग भी लफ्स break का इस्तमाल किया जा सकता है तो पहले देखते हैं लफ्स break का noun के तौर पर इस्तमाल noun से मुराद है किसी भी जगा शाखस या चीज़ का नाम इस जुमले में देखते हैं He pressed the break on time and save the crash यानि उसने बरवक्त ब्रेक को दबा कर टकर होने से रोक ली अब लफ्स ब्रेक का वर्ब के तौर पर इस्तमाल करना हो तो इसी जुम्ले को अगर थोड़ा से तबदील कर लिया जाए तो इस तरह से भी कहा जा सकता है यानि उसने जोर से ब्रेक लगाई ताके टकर होने से रोक सके अब देखते हैं अगला लफ्स ये है बी आर इए के ब्रेक और इससे मुराद है तु स्माश और तु शैटर यानि किसी चीज़ को तोड़ना या किसी चीज़ का तूट जाना और इस लवस की past form जो है यानि माजी में जब इसको इस्तमाल किया जाता है यानि गुज़रे हुए जमाने में जब बात हो रही हूती है तो ब्रेक की जगha लवज ब्रोक का इस्तमाल किया जाता है जुम्ले में लफ्स ब्रेक का इस्तमाल देखते हैं इफ यू बैंग दे ग्लास जोर इट विल ब्रेक यानि अगर आप शीशे के दरवाजे को जोर से मारेंगे तो वो तूट जाएगा एक और जुम्ला देखते हैं यानि उसने शीशे का गुल्दान तोड दिया यहां आप देख सकते हैं लफ्स ब्रेक को इसके पास्ट फॉर्म में यानि लफ्स ब्रोक को इस जुम्ले में इस्तमाल किया गया है तो यह थे चंद और पेर अब वर्द्स इन्हें अच्छी तरह से समझने के लिए आप इस वीडियो को रीप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने समझने और लिखकर प्रैक्टिस करने की कोशिश जारी रखिए